हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे खजूर बर्फ़ी। ये बर्फ़ी बनाएँगे हम बहुत सारे ड्राई फ्रूट के साथ और खजूर के साथ, और ये शुगर फ्री है। एक पैन लेंगे और पैन में घी लेंगे और घी मेल्ट होने पर ड्राई फ्रूट को रोस्ट करेंगे। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ काजू, बादाम और पिस्ता। आप चाहें तो अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हैं यहाँ पर। इसी स्टेज पर डालेंगे अब खसखस। ये मैं ले रही हूँ दो चम्मच। और साथ ही में डालेंगे नारियल का बुरादा। मैंने यहाँ तीन से चार चम्मच लिया है और इसे दो ही मिनट रोस्ट करना है मीडियम फ्लेम पर। तो अब ड्राई फ्रूट भी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ खजूर लिए हैं और इनके बीज निकाल लिए हैं और इसे ब्लेंडर में डाल के बिना कोई पानी डाले पीस लेंगे। और देखिए मैंने इसे बिना पानी डाले हल्का सा दरदरा कर लिया है। एक पैन में घी गरम करेंगे और जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगा तो खजूर डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर खजूर को दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भूंजेंगे और इस तरह से खजूर को भूंजेंगे जिससे नरम और सॉफ्ट ना हो जाए। और थोड़ी ही देर बाद आप देखेंगे खजूर सॉफ्ट होने लगा है। तो देखिए मिक्सचर अब सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें रोस्ट किए हुए सारे ड्राई फ्रूट ऐड कर देंगे और गैस ऑफ़ कर कर सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। अब ये मिक्सचर तैयार है। इसी स्टेज पर आप इसके लड्डू भी बना सकते हैं, बर्फ़ी भी बना सकते हैं, लेकिन मैं रोल बना रही हूँ। इसे इस तरह से प्रेस कर कर इसे अच्छे से रोल बना लेंगे। अब रोल को खसखस और पिस्ता से कोट कर लेना है जिससे ये देखने में अच्छा लगे। साइड से भी और हर तरफ़ से इसे हमें कोट कर लेना है। और एक बटर पेपर लेंगे और इसे बटर पेपर के ऊपर रखेंगे और इसे टाइट रोल करते जाएँगे। अब ये रोल रेडी है। इसे एक घंटे के लिए सेट होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। एक घंटे के बाद रोल को फ्रिज से निकाल लेंगे। अब इसका बटर पेपर निकाल देंगे और इसे कट करेंगे। ये देखिए, इसके सारे पीसेस कट हो गए हैं। ये बहुत ही हेल्दी और शुगर फ्री है।